जय हिंद दोस्त, मैं Bhupendra Namdev. कैसे हो आप लोग? आशा करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। तो आज हम रीजनिंग के सेक्शन को सॉल्व करेंगे। ये आप देख लो, एग्जाम डेट, एग्जाम टाइम और सब्जेक्ट में आपका कांस्टेबल जीडी एग्जामिनेशन 2022 और part A general intelligent and reasoning. तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। और ये रहा आपका रीजनिंग का पहला प्रश्न। तो पहला प्रश्न है आपका, ये समीकरण दिया गया है, इसको सॉल्व करने पर कौन सी संख्या आएगी ये आपको बताना है। तो देखो आपका लिखा है आठ, हम यहाँ आठ लिख देंगे। आठ के बाद ए का है तो ए का अर्थ है घटाना, माइनस का चिन्ह लगाएंगे। आठ के बाद आपका अस्सी है, अस्सी के बाद ये बी का निशान है तो बी का मतलब है भाग, बटे में आपका सोलह लिख देंगे, बटे मतलब भाग, ठीक है। फिर आपका सी है तो सी का अर्थ है गुणा, सी के बाद नब्बे है, नब्बे के बाद आपका डी का निशान है, डी का अर्थ है जोड़, तो प्लस का निशान लगाएंगे और इक्कीस लिख देंगे। आपका कुछ इस प्रकार से समीकरण बन जाएगा, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व कर लेंगे तो सोलह एकम सोलह, सोलह पंचे अस्सी, पाँच बार जाएगा और नब्बे गुणा नब्बे का गुणा पाँच में करेंगे तो आपका कितना आएगा, नौ पन्ना पैंतालीस, चार सौ पचास आ जाएगा, ठीक है। आपका ये इक्कीस प्लस का है और ये आठ प्लस का है, तो ये आपस में जुड़ जाएंगे, कितने हो जाएंगे, तो आपका आठ में कहीं जुड़ेंगे तो कितने हो जाएंगे आपके यहाँ पर उनतीस हो जाएंगे, ठीक है। और चार सौ पचास में से ये माइनस उनतीस होंगे, माइनस का चिन्ह लगाए ना, तो माइनस उनतीस होंगे चार सौ पचास में से, तो आपके माइनस के चार सौ इक्कीस बचेंगे। ऑप्शन फोर बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आकृति वाला, इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा ये आपको बताना है। तो देखिए क्या लॉजिक लगा है, किस हिसाब से आपकी आकृति आएगी वहाँ पर, तो बड़े ध्यान से समझने वाली बात है। आपकी जो आकृति है, ठीक है, ये वाली, और दूसरे खाने में जो आकृति है उसको थोड़ा क्या है कि ऊपर की ओर घुमाया गया, मतलब दाईं ओर घूम रहा है, ऐसे ऐसे घूम रहा है, ऐसे सर्कल चल रहा है ऐसे, ठीक है। तो आपका क्या है, पहले ये नीचे की ओर है, फिर दाईं ओर घुमाया थोड़ा ऊपर की ओर हो गया, फिर थोड़ा और घुमाया तो फिर थोड़ा इस साइड हो गया, अब थोड़ी और नीचे घुमाएगा तो आपका थोड़ा नीचे की ओर आएगा, आएगा कि नहीं आएगा नीचे की ओर। इसमें आपका नीचे की ओर है, इसमें भी नीचे की ओर है, इसमें आपका इस साइड है, तो ये तो आपका गलत हो जाएगा, इसमें आपका ये भी आपका गलत हो जाएगा, बचे आपके दो ऑप्शन, ठीक है। अब इसमें देखो आपका एक ही दिल का निशान है, इसमें भी एक दिल का निशान है, इसमें भी आपका एक दिल का निशान है, तो आगे भी आपका एक ही दिल का निशान आएगा, लेकिन इसमें देखो दो दिल के निशान है, तो इसलिए ये ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। बाकी बचा आपका एक ऑप्शन, तो ऑप्शन वन ही आपका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देखो, आकृति वाले प्रश्न में क्या है कि मोबाइल में उतना शायद आपको साफ ना दिख पाए, बाकी और प्रश्नों में कोई दिक्कत नहीं। देखो इसमें क्या है, इसमें है आपका निकट का संबंध जो पास से है वही संबंध दूरस्थ का किससे होगा, दूर से। निकट का समानार्थी शब्द है पास, निकट का मतलब क्या होता है, पास ही होता है, और दूरस्थ का मतलब क्या होता है, दूर। ऑप्शन फोर बिल्कुल सही, ये तो आसान है यार। अगला देखो, अगला प्रश्न है आकृति वाला, ठीक है। ये आपकी छोटी सी जो आकृति दी गई है, ठीक है, किस ऑप्शन की आकृति में छिपी हुई है ये आपको बताना है, और कह रहा घुमाने की अनुमति नहीं है, तो इसको ऐसे ही कर लो। देखो इसको जूम कर लेता हूँ, तो आपकी जो ये आकृति है आपकी ये छिपी हुई है कहाँ पर, ये रही आपकी वो आकृति यहाँ पर, ठीक है, ऐसे ही है ना वो आकृति, फिर से ले लो, ये आपकी ये वाली आकृति ये रही आपकी, ठीक है। तो ऑप्शन टू बिल्कुल आपका सही है। अगला प्रश्न देखो, ये देख लेना कोई दिक्कत नहीं। अगला देखो, देखो ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व किए जाते हैं, ऐसे प्रश्न आपके एक प्रश्न या दो प्रश्न जरूर पूछ लेते हैं, ठीक है। तो देखिए आपका सत्ताईस से एक सौ नवासी लिख दिया, अठारह से एक सौ छब्बीस लिख दिया, तो बत्तीस का क्या लिखा जाएगा ये आपको बताना है। तो आपका सत्ताईस से एक सौ नवासी कैसे लिखा, क्या लॉजिक लगा है, तो देखिए अगर हम सत्ताईस का गुणा, अगर हम सत्ताईस का गुणा सात में कर देंगे तो आपका एक सौ नवासी आ जाएगा। वैसे ही अगर हम अठारह का गुणा, अठारह का गुणा सात में करेंगे तो एक सौ छब्बीस आ जाएगा, ठीक है। तो वैसे ही हम इसमें भी करेंगे कि आपका बत्तीस का जो गुणा है वो हम सात में करेंगे, तो सात में करेंगे तो आपका दो सौ चौबीस आ जाएगा। ऑप्शन थ्री बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, ये भी आसान है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं, इसको और जूम कर लो ताकि और आपको अच्छे से दिख जाए, ठीक है। देखो फिलाई को तैंतालीस लिख दिया, हेड को उनतीस लिख दिया, तो बीच को क्या लिखा जाएगा, तो क्या लॉजिक लगा है कि एफ आता है छः पर, एल आता है बारह पर, वाई आता है पच्चीस पर। इसको आप जोड़ोगे तो आपका फोर्टी थ्री यानी तैंतालीस आ जाएगा। समझ में आ गया। वैसे ही आप देखो एच, एच आठ पर आता है, ए एक पर आता है, टी बीस पर आता है, तो आठ और एक नौ बीस, आपका उनतीस सही लिखा है, ठीक है। तो वैसे ही हम इसमें करेंगे, बी आता है दो पर, ई आता है आपका पाँच पर, ए आता है आपका एक पर, सी आता है आपका तीन पर और एच आता है आपका आठ पर। इसको आप जोड़ दोगे तो आपका उन्नीस आ जाएगा, यानी ऑप्शन टू बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है आपका पास से वाला, ठीक है। इसमें से आपको क्या बताना है, ये देखिए उसने कहा है एक दर्शाने वाले फलक के विपरीत फलक पर स्थित संख्या ज्ञात कीजिए। तो एक के विपरीत आपको संख्या बतानी है। तो इसमें देखिए आपका ये चार है, इसमें देखो ये चार है, इसमें ये आपका दो है, इसमें आपका दो है। तो जब संख्या समान है दोनों में तो ये आपस में कट जाएंगी। मैं कई प्रीवियस ईयर के पेपर में आपको बताया हूँ, पैंतीस चौंतीस प्रीवियस ईयर के पेपर सॉल्व करवा चुका हूँ, उसमें आपके ऐसे प्रश्न तीन चार प्रीवियस ईयर के पेपर में देखने को मिले हैं और सॉल्व करवाया हूँ। तो ये आपस में कट जाएंगे, तो भैया एक का विपरीत आपका ये छः हो जाएगा, ठीक है। एक का विपरीत क्या हो जाएगा, ये छः हो जाएगा। तो ऑप्शन टू में छः दिया गया है, तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही होगा।
अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है सीरीज वाला, और SSC GD में सबसे ज़्यादा प्रश्न सीरीज से पूछे गए। कुछ समझ में ना आए, देखो इकतीस से तैंतीस हो गया, छत्तीस, इकतालीस, अड़तालीस, यहाँ क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा ये आपको बताना है। तो क्या है कि इसका अंतर निकालो, इकतीस और तैंतीस का अंतर होता है दो, तैंतीस और छत्तीस का अंतर होता है तीन, छत्तीस और इकतालीस का अंतर होता है पाँच, और इकतालीस और अड़तालीस का अंतर होता है आपका सात। ठीक है, तो आगे आप कौन सी संख्या आएगी आपको बताना है। तो आपका क्या लॉजिक लग रहा है, आपका दो से तीन हो गया, तीन से पाँच हो गया, पाँच से सात हो गया। तो जो आपकी संख्या है, ये जो आपकी संख्या है ये आपकी अभाज्य संख्या है, प्राइम नंबर जिसको बोलते हैं। तो प्राइम नंबर का इसमें जोड़ किया गया है यानी प्लस किया गया है। तो सात के बाद फिर कौन सी संख्या आती है, फिर आती है ग्यारह। कौन सी आती है, ग्यारह। तो अगर हम अड़तालीस को ग्यारह में प्लस कर देंगे तो आपका कितना आ जाएगा, उनसठ आ जाएगा। उनसठ किस ऑप्शन में, इसमें तो है नहीं, इसमें भी नहीं है और इसमें भी नहीं है। ऑप्शन टू में उनसठ है, तो ऑप्शन टू ही बिल्कुल सही होगा। अगला देखो, अगला प्रश्न है, ऐसा प्रश्न आपका एक अंक का पूछा जाता है, एक से ज़्यादा नहीं पूछा जाता है, और किसी किसी शिफ्ट में देखने को मिला है और किसी शिफ्ट में नहीं मिला है। तो देख लो इसको, सी विल कम को ए लिख देता है, कम एंड ईट को ए लिख देता है, ऑल will eat को ए लिख देता है। तो आल का कोड क्या होगा, आल को क्या लिखा जाएगा। तो देखिए, तो आप देखोगे आल, तो आल कहाँ पर आया है, ये है आपका यहाँ पर आल। ठीक है, आल का कोड यहाँ पर लिखा है माँ, लेकिन माँ आपका कहीं और कहीं तो नहीं आया है। ये देखो आपका माँ यहाँ पर आ चुका है, तो आपका आल का कोड ये माँ तो हो नहीं सकता। ठीक है, उसके बाद आप देखो कि आपका ये जा है, जा और कहीं तो नहीं आया, यहाँ पर आ गया, ये कम का आ गया कोड, तो ये भी नहीं होगा। बचा आपका एक नू, तो भैया आल का जो कोड है वो नू हो जाएगा। और नू देख लो आपका नू किसी भी कोड में नहीं आया होगा, यहाँ देखो यहाँ कहीं नहीं आया, इसमें देखो नू कहीं नहीं आया। ठीक है, केवल आपका इसी जगह पे आया, तो इसका कोड आल का नू होगा, ऑप्शन वन बिल्कुल सही। और कोई भी प्रश्न अगर समझ में ना आए, डाउट वगैरह हो तो पूछ लेना। ये प्रश्न थोड़ा बड़ा है, क्या करें, सॉल्व करवाएं कि नहीं, है तो सरल आयताकार वाला है, चलो सॉल्व करवा देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, स्पीड में करेंगे लेकिन। ठीक है, कह रहा है A B C D E F G और ए और एच एक वर्गाकार मेज के चारों ओर मेज के केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। उनमें से कुछ कोने पर बैठे हैं जबकि कुछ भुजाओं के ठीक मध्य में बैठे हैं। ठीक है, तो हम एक वर्गाकार क्या बना लेंगे, वर्गाकार मेज बना लेंगे। ठीक है, थोड़ा नीचे को क्योंकि ब्लर हो जाता है, एक वर्गाकार मेज बनाएंगे। ठीक है, हमने एक वर्गाकार एक मेज बना ली। ठीक है, तो ये आपके आठ व्यक्ति यहाँ पर बैठेंगे, तीन इस साइड, तीन आपके इस साइड और दो इस साइड, कितने हो गए, आठ व्यक्ति। ठीक है, अब प्रश्न की हम करते हैं शुरुआत। कह रहा है ई जी के बाईं ओर तीसरे स्थान पर है, ई जी के बाईं ओर। तो अगर हम जी को इधर बिठा देंगे, ठीक है, जी को अगर हम यहाँ बिठा देंगे तो एक दो तीन आपका ई आपका बाईं ओर इस साइड बैठ जाएगा। क्लियर। फिर क्या कह रहा है, फिर कह रहा है ई किसी एक कोने पर बैठा है। एक मिनट मिस्टेक हो रहा का, एक मिनट, हाँ उसने तीसरे स्थान पर बोला है, हमने दूसरे स्थान पर बिठा दिया, गलत हो जाएगा। तीसरे स्थान पर बोला है, ठीक है, तीसरे स्थान पर बोला है तो आपका एक दो तीन आपका यहाँ पर ही बैठ जाएगा। ठीक है, तो अब देखो वो कह रहा है ई किसी एक कोने पर बैठा है, बिल्कुल बैठा है। अब हम प्रश्न को आगे बढ़ाते हैं। फिर कह रहा है बी एफ के दाईं ओर दूसरे स्थान पर है। बी जो है वो एफ के दाईं ओर, तो अगर हम एफ को यहाँ बैठा दें तो दाईं ओर एक दो बी आपका यहाँ पर बैठ जाएगा। ठीक है, बी एफ के दाईं ओर दूसरे स्थान पर, ठीक है, बैठा है। कह रहा है एफ किसी भी स्थान, एफ किसी भी कोने पर नहीं बैठा, तो बिल्कुल आपका एफ किसी भी कोने पर नहीं बैठा है, मध्य में बैठा है। ठीक है, फिर कह रहा है एफ ई के ठीक बगल में नहीं है, एफ ई के ठीक बगल में नहीं है, बिल्कुल नहीं है, ई के तो ठीक बगल में बी है, ठीक है, नहीं है। फिर कह रहा है एच ए के ठीक बगल में है, एच जो है वो ए के ठीक बगल में है। एच, अगर हम एच को यहाँ बिठा देते हैं और ए को अगर हम यहाँ बिठा देंगे तो एच ए के ठीक बगल में बैठ जाएगा। ठीक है, फिर कह रहा है एच किसी भी भुजा के मध्य में नहीं बैठा है, तो भैया एच किसी भुजा के मध्य में नहीं बैठा है, कोने पर बैठा है। ठीक है, फिर कह रहा है यहाँ से किसी भी एक दिशा से एच और एच और सी के बीच केवल तीन व्यक्ति बैठे हैं, किसी भी एक दिशा से एच और सी के बीच, तो अगर हम सी को इधर बिठा देंगे, ठीक है, तो एक ई साइड से आपके किसी भी ओर से बोला ना, तो बी ई ए तीन व्यक्ति हो गए, और इस साइड से अगर देखो तो एफ जी और एक व्यक्ति और यहाँ बैठेगा बैठेगा कौन बचा है आपका डी, ए आपका डी यहाँ पर बैठ जाएगा। आपके आठों के आठों व्यक्ति बैठ चुके हैं। ठीक है, और प्रश्न में वो यही कह रहा है, क्या कह रहा है, कह रहा है एच किसी भी, यहाँ से देखो व्यक्ति बैठे, देखो कह रहा है यहाँ से किसी भी एक दिशा से एच और सी के बीच केवल तीन व्यक्ति बैठे हैं। तो अगर हम सी को देखें तो बाईं ओर से देखो बी ई ए बैठा है, दाईं ओर से वो बाईं ओर से एफ डी जी बैठा है और दाईं ओर से बी ई ए बैठा है। ठीक है, तो आपके चाहे आप एस से देख लो चाहे आप सी से देख लो, बीच में आपके तीन व्यक्ति बैठे हुए हैं। क्लियर है, बिल्कुल आपका सही बना है। तो कह रहा है यदि सभी व्यक्ति को ए से शुरू करके, ठीक है, ए से शुरू करके, यहाँ से शुरू करके, ए से शुरू करके दक्षिणा दिशा में घुमाया जाए, तो पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिणा इस साइड, ठीक, इस साइड घुमाया जाए वर्णानुक्रम में बैठाया जाता है तो बी अपनी पिछली स्थिति के सापेक्ष किसी भी दिशा में कितने स्थान शिफ्ट होगा? तो बी भाई साहब आपका एक ही दिशा में शिफ्ट होगा ऐसे, ठीक है। तो ऑप्शन फोर आपका सही होगा, एक दिशा में, ठीक है। कितना होगा? एक स्थान शिफ्ट होगा, तो ऑप्शन फोर बिल्कुल इसका सही होने वाला है। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न फिर से क्रम व्यवस्था वाला है, इसको देखिए। छह विद्यार्थी जैसन, तुषार, आनंद, स्टेसी, स्टीवन और मैक्स एक वृत्ताकार मेज के परितः मेज के केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं, ठीक है। छह विद्यार्थी हैं, एक वृत्ताकार मेज है, छह विद्यार्थी एक वृत्ताकार मेज, ठीक है। तो हम एक वृत्ताकार मेज बना लेते हैं और छह विद्यार्थी हैं और वो इस साइड आपका देख रहे हैं, केंद्र की ओर मुख करके बैठे हैं। क्लियर। प्रश्न में देखो, जेसन तुषार के दाईं ओर तीसरे स्थान पर बैठा है। जेसन तुषार के दाईं ओर, तो अगर हम तुषार को यहाँ बिठाएंगे, एक दो तीन, आपका जेसन यहाँ पर बैठ जाएगा, ठीक है, दाईं ओर तीसरे स्थान पर। फिर यहाँ से कह रहा है आनंद जेसन के बाईं ओर दूसरे स्थान पर बैठा है। आनंद जेसन के, एक मिनट, आनंद जेसन के बाईं ओर, तो बायां इस साइड होगा, तो भाई साहब जो आनंद हैं आपके वो यहाँ पर बैठ जाएंगे बाईं ओर दूसरे स्थान पर, ठीक है। फिर कह रहा है स्टीवन आनंद और जेसन के ठीक बगल में है, स्टीवन आनंद और जेसन, तो भाई साहब स्टीवन जो हैं आपके वो आपके यहाँ पर बैठ जाएंगे आनंद और जेसन के बीच में, ठीक है। फिर कह रहा है यहाँ से मैक्स जेसन के दाईं ओर ठीक बगल में है, जो मैक्स है जेसन के दाईं ओर, तो भैया मैक्स जेसन के दाईं ओर ठीक बगल में यहाँ पर ये बैठ जाएगा, ये एम है, ठीक है। एम से आपका क्या है, एम से आपका मैक्स है। बचा एक व्यक्ति, कौन सा बचा है आपका, एक व्यक्ति बटा स्टेसी, आपका स्टेसी आपका यहाँ पर बैठ जाएगा, ठीक है। आपके छः के छः व्यक्ति ये देख लो आपके बैठ चुके हैं, ठीक। अब प्रश्न में देखो क्या पूछ रहा है, मैक्स और स्टीवन के बीच कौन बैठा है, तो ये है आपका मैक्स, ठीक है, और ये है आपका स्टीवन, इसके बीच में आपका ये जे से यानी जेसन बैठा हुआ है। कौन बैठा है, जेसन, ऑप्शन टू बिल्कुल सही। अगला देखो, अगला प्रश्न है देखो, अतिरिक्त को अपर्याप्त लिखा जाता है तो प्रकट होना को क्या लिखेंगे, गायब होना, ठीक है। उल्टा है, अतिरिक्त मतलब अपर्याप्त, प्रकट होना मतलब गायब होना, विलोम शब्द। अगला देखो, ये तो आसान था, इसको देखो, इसमें क्या है, ऐसे प्रश्नों को कैसे सॉल्व करना है। देखो आर आर सभी में है हम काट देंगे, ए सभी में हम काट देंगे, ठीक। एन है, जी है, सी है, आई है, तो भाई ये कौन पहले आएगा, पहले आएगा आपका सी वाला, तो हम यहाँ लिखेंगे तीन, फिर आएगा डी वाला, तो हम लिखेंगे यहाँ पर पाँच, बचे आपके तीन। तो देखो एन है, जी है, आई है, तो कौन पहले आता है, पहले आता है जी, क्योंकि सात पर दो आ जाएगा, फिर आएगा आई वाला तो ये चार पर, फिर बचा आपका एक, तो एक आ जाएगा। तीन सौ बावन इकतालीस, तीन सौ बावन इकतालीस, ऑप्शन वन बिल्कुल सही। अगला प्रश्न, इसमें देखो ये सीरीज वाला प्रश्न है, इसमें देखो क्या है, बिल्कुल आसान है यार। दस का बीस हो गया, बीस का तीस, तीस का चालीस, तो चालीस का आगे पचास होगा। समझ में आ गया? फिर से देख लो, दस का बीस, बीस का तीस, तीस का चालीस, चालीस का पचास, ऑप्शन वन बिल्कुल सही। अगला देखो, अगला प्रश्न फिर से ये कोडिंग डिकोडिंग वाला है। इसमें देखो एफ का लिख दिया सी माइनस तीन, सी से लिख दिया जेड माइनस तीन, ठीक है। तो जेड में से माइनस तीन करेंगे छब्बीस, जेड छब्बीस पर आता है, ठीक है। छब्बीस में से तीन जाएंगे तो कितने बचेंगे, तेईस, तेईस पे कौन सी आता है, डब्लू आता है। फिर देखो वाई का बी लिख दिया, वाई आता है पच्चीस पर, बी आता है बाईस पर, माइनस तीन हुआ है। बी से माइनस तीन करेंगे, बाईस में से तीन जाएंगे बचेंगे आपके उन्नीस, उन्नीस में से तीन जाएंगे बचेंगे आपके सोलह, सोलह पे कौन आता है, पी आता है। डब्लू पी इसमें नहीं, इसमें नहीं, इसमें नहीं, ऑप्शन फोर बिल्कुल सही। अगला देखो, अगला प्रश्न है आपका ब्लड रिलेशन वाला, ठीक है। इसमें आपका एन का बी से क्या संबंध है, ये प्रश्न में पूछा गया है। तो देखिए ये आपका समीकरण है, तो एन गुणा एल का मतलब क्या है, ए बी का भाई है। क्या मतलब है, ए बी का भाई, यानी एन जो है वो आपका एन, एक मिनट ये गलत बन रहा है, एन किसका भाई है, एन जो है वो आपका एल, एल का भाई है। किसका भाई है, एल का भाई है। भाई है तो मैं यहाँ प्लस का निशान लगा देता हूँ, प्लस का मतलब होगा पुरुष, माइनस का मतलब होगा माइना महिला। फिर देखो माइनस, माइनस का मतलब है ए बी का पिता है, माइनस का मतलब है ए बी का पिता है, यानी एल जो है वो किसका पिता है, वो आपका टी का पिता है, यानी ये प्लस है, यानी एन और एल भाई भाई है, जिसका एक बेटा या बेटी है टी, ठीक है। फिर आगे कह रहा है एंड, तो एंड का मतलब क्या है, एंड का मतलब है ए बी की पुत्री है, यानी टी जो है वो जी की पुत्री है। टी जो है वो किसकी पुत्री है, वो भाई साहब जी की पुत्री है। माइनस का चिन्ह लगा देता हूँ। जब पुत्री है तो बेसिकली ये उसकी माता होगी, जब पुत्री है तो माता होगी, क्योंकि इसका पिता तो एल है तो माता तो बिल्कुल होगी। यानी आपका एल और जी पति पत्नी है, जिसमें एल पति है जी पत्नी है, ठीक है। फिर कह रहा है प्लस, प्लस का मतलब क्या है, ए बी की माता, यानी जी जो है वो किसकी माता है, जी आपका बी की माता है, जी जो है बी की माता है, ठीक है। समझ में आ गया, ये आपको कुछ इस प्रकार से समीकरण बन जाएगा। कह रहा है एन का बी से क्या संबंधित है, संबंध है, तो एन का बी से, तो भैया एन जो है वो बी का क्या है, वो आपका चाचा होगा। क्यों होगा, क्योंकि बी का जो पिता है वो है एल, बी का जो पिता है वो है एल, और एल का जो भाई है वो है एन। तो भैया अपने पिता का जो भैया होगा वो क्या होगा, चाचा होगा या ताऊ होगा। ऑप्शन वन बिल्कुल सही। अगला देखो, अगला प्रश्न है आपका दर्पण प्रतिबिंब वाला, और देखो इसको कैसे सॉल्व करना है। इसमें आपका देखो, इसको अगर हम दाईं ओर पलटेंगे इस समीकरण को या संख्या या शब्दों को, तो आपका ये जो आपका दाईं ओर पलटेगा तो आपका जो सब पहली संख्या जो है वो इस साइड बनेगी ऐसी, ठीक है, ऐसी बनेगी। उसके बाद जो आपका परसेंटेज है, परसेंटेज आपका कुछ इस प्रकार से बनेगा, ठीक है। मिस्टेक निकालो, मिस्टेक ही से कर लो इसको। देखो इसमें देखो आपका ये इस साइड खुला हुआ है, ठीक है, तो ये गलत हो जाएगा ऑप्शन फोर। ऑप्शन थ्री में देखो ये एम है, एम बना हुआ है तो एम नहीं बनेगा, ये क्या बनेगा, डब्लू। अगर डब्लू को आप पलटोगे पलटोगे अगर आप दाईं ओर तो डब्लू में कोई फर्क नहीं बनेगा, वो डब्लू ही बना रहेगा, लेकिन यहाँ एम है देखो, तो इसलिए ऑप्शन वन गलत। बचा आपका ऑप्शन टू। तो ऑप्शन टू में ये देखो आपका यहाँ पर ये क्या है, ये ऊपर की ओर थोड़ा सा ये क्या बोलते हैं, रोमन अंक बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये बी बना हुआ है, बना कि नहीं बना बी, तब कि यहाँ पर बी नहीं है आपका, क्या है ये, ये छोटा सा ए है, ये वाला है ना यहाँ पर, तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ये घूमेगा तो सेम वैसा ही बनेगा, लेकिन यहाँ पर ये बी बना दिया, इसलिए ऑप्शन टू ही गलत, बचा ऑप्शन थ्री ही सही होगा, ठीक है। अगला प्रश्न देखो, अगला प्रश्न है मैथमेटिकल समीकरण वाला, और इसको भी जल्दी से सॉल्व करेंगे। देखो माइनस की जगह भाग लिख देना, भाग की जगह माइनस, ठीक है। तो एक सौ बानवे है, एक सौ बानवे माइनस की जगह क्या लिखना, भाग, तो एक सौ बानवे बटे सोलह, सोलह के बाद प्लस है, प्लस के बाद आपका अठारह, अठारह गुणे छः, छः के बाद भाग है यानी माइनस करना है, फिर चौबीस बराबर में आपका छियानवे। अगर आपका छियानवे आ जाता है इस समीकरण को सॉल्व करने के बाद तो आपका ये ऑप्शन वन सही हो जाएगा। तो सॉल्व करते हैं इसको, तो सोलह का भाग देंगे, सोलह एकम सोलह, बारह बार कटेगा, बारह बार भाग जाएगा, ठीक है। बारह प्लस का है, अठारह का गुणा छः में करेंगे तो कितनी बार होगा, अठारह गुणा हम छः में करेंगे तो आपका कितनी बार जाएगा, एक सौ बीस, अठारह छक्का एक सौ बीस होता है, एक मिनट, अठारह छक्का एक सौ बीस नहीं, अठारह छक्का एक सौ आठ होता है, पागल हूँ क्या यार मैं, ठीक है। कितना होता है, एक सौ आठ होता है, ठीक है। इसके अलावा आपका क्या होगा, फिर आपका एक सौ आठ ए हो गया और आपका ये बारह प्लस का है और एक सौ आठ प्लस का है, तो बारह और आठ कितना हो जाएगा आपका, एक सौ बीस हो जाएगा, और एक सौ बीस में से आपके माइनस चौबीस होंगे तो आपका नाइन्टी सिक्स आ जाएगा, यानी ऑप्शन वन ही आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। बारह प्लस का है, ठीक है, एक सौ आठ प्लस का है, एक सौ आठ और बारह एक सौ बीस होते हैं, एक सौ बीस में से माइनस का चिन्ह लगाए चौबीस घटेंगे एक सौ बीस आ जाएगा। वो एक सौ बीस में से आपके ये एक मिनट, एक सौ आठ और बारह जुड़ेंगे तो आपका एक सौ बीस हो जाएंगे, और एक सौ बीस में से माइनस चौबीस होंगे तो आपका नाइन्टी सिक्स यानी छियानवे आ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन वन बिल्कुल सही। अगला देखो, सॉरी ये छोटा हो गया, एक मिनट। अब देखिए अगला प्रश्न है कथन निष्कर्ष वाला, और देखो इसको कैसे सॉल्व करना है। देखो कह रहा है सभी चॉकलेट बिस्कुट हैं, सभी जो ये चॉकलेट हैं, सी यानी चॉकलेट, क्या है भाई साहब ये, ये आपके बिस्कुट हैं। एक मिनट गलत पढ़ रहा है। सभी जो ये चॉकलेट हैं, ठीक है, ये चॉकलेट वाला सर्कल हो गया, ये क्या है आपके, सभी चॉकलेट क्या हैं, ये सभी चॉकलेट आपके बिस्कुट हैं, ठीक है, क्या है ये, बिस्कुट है। फिर प्रश्न में कह रहा है सभी चिप्स जो हैं वो बिस्कुट हैं, तो चिप्स वाला भी अंदर आएगा। सभी जो ये चिप्स हैं क्या हैं, ये बिस्कुट हैं, ठीक है। फिर कह रहा है, फिर कह रहा है सभी बिस्कुट आलू हैं, सभी जो ये नीला वाला सर्कल है बिस्कुट हैं, क्या है ये, सभी भाई साहब ये आलू हैं, क्या है, आलू है। ये आपका कथन बन गया है। अब निष्कर्ष देखिए, निष्कर्ष में कह रहा है सभी चिप्स आलू हैं, क्या सभी चिप्स आलू हैं आपका, ठीक है, अंदर से, वो अंदर से बाहर की ओर जा रहा है, सभी चिप्स आपके क्या हैं, आलू हैं, ठीक है। तो आपका ये बिल्कुल सही हो जाएगा, सभी चिप्स आपके आलू हैं, यह वाला सर्कल आपका इसको काट रहा है, ठीक है। अगला देखो, फिर कह रहा है सभी आलू चॉकलेट हैं, क्या सभी जो आलू हैं ये, क्या ये चॉकलेट हैं, नहीं है। क्या सभी आलू ये चॉकलेट हैं, नहीं है, इसलिए गलत हो जाएगा, ठीक है। दूसरा देखो, वो तीसरा देखो, कुछ आलू चिप्स हैं, क्या कुछ जो आलू हैं ये, क्या ये चिप्स हैं, बिल्कुल हैं आपका, ये भी आपका सही हो जाएगा, यानी ऑप्शन टू बिल्कुल सही होगा। केवल एक और दूसरा, एक, केवल एक और तीसरा अनुसरण करते हैं, तो ऑप्शन टू बिल्कुल सही। अगला प्रश्न देखिए, अगला प्रश्न फिर से आपका सीरीज वाला है, और देखो इसको कैसे सॉल्व करना है। इसमें क्या है कि आपका जी का हो गया ई, यानी आपका माइनस जी आता है सात पर, माइनस दो, ई से ओ, ई से हो गया ए, ई आता है पाँच पर, ए आता है आपका चार पर, सॉरी एक मिनट, चार पर नहीं, जी से हो गया ई, जी आता है सात पर, ई आता है पाँच पर, दो का अंतर, ई से हो गया ए, ई आता है पाँच पर, ए आता है एक पर, चार का अंतर, ठीक है। ए से हो गया यू, ठीक है, तो ए से यू कैसे हो गया, ए में से अगर यू का अंतर कितना, छः, छः माइनस हुआ तभी आपका यू आ गया, और यू से आपका हो गया एम, तो यू से एम कितने का अंतर है आपका, आठ का अंतर है, कितने का अंतर है, आठ का अंतर। अगर हम यू यानी इक्कीस में से आठ घटाएंगे तो आपके बचेंगे तेरह, तेरह पे आता है एम, ठीक है। तो अब एम कितना घटाएं कि आपका कौन सी संख्या बचेगी, तो आप देखो लॉजिक क्या लग रहा है, दो से चार, चार से छः, छः से आठ, तो अब आठ से दस होगा, तो यानी एम आता है तेरह पर, तेरह में से दस जाएंगे तो कितने बचेंगे, तीन, तीन पर कौन सी संख्या आती है, वो तीन पर कौन सा अक्षर आता है, सी आता है। तो किस ऑप्शन में है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। फिर देखो दूसरा एस से हो गया यू, एस आता है उन्नीस पर, यू आता है इक्कीस पर, आपका दो प्लस हो गया, यू से डब्लू दो प्लस हो गया, डब्लू से वाई दो प्लस हो गया, वाई से ए दो प्लस हो गया, तो ए में दो जोड़ेंगे तो आएगा आपका सी, यानी ऑप्शन थ्री ही आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक, तो दोस्तों ये थे आपके SSC GD में पूछे गए रीजनिंग के प्रश्न। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और आपके बीस में से कितने अंक आप कर पाए उसका स्कोर कार्ड भी बताएं, और कुछ समझ में ना आया हो, मिस्टेक नज़र आई हो, कुछ समझ में ना आया हो, डाउट वगैरह हो पूछ लेना। जय हिंद, जय भारत।